मुख्य मंत्री बनने के बाद से ही श्री पुशकर सिंग धामी एक्शन मोड में नजर आ रहे हैं और ऐसे फैसले ले रहे हैं जो ना सिर्फ बेरोजगारों के हक्म हैं बलकि अन्य जनता भी इससे काफी लाबानवित हो रही है मुख्य मंत्री बनते ही जो सबसे बड़ा और एहम फैसलाश्री पुशकर धामी ने लिया वो था गैस्ट अध्यापकों की सेलरी को बढ़ाना जहां पहले गैस्ट अध्यापकों को मात्र 15,000 रुपए सेलरी मिलती थी वही अब ये सेलरी 15 से बढ़ा कर 25,000 कर दी गई है जिस कर रहे नौजवानों के बीच हुशी की लहर दोड़ पड़ी है इतना ही नहीं मुख्य मंत्री ने सरकारी विभागों में बेहत कम सेलरी पर काम कर रहे पूर्वसैनिकों के लिए एक कमीटी का गठन किया है जो पूर्वसैनिकों के कल्यान और उत्खान के लिए काम करेगी इन सबसे एहम और भावुक फैसला कोरोना काल में अनात हुए बच्चों के लिए मुख्य मंत्री वातसनिय योजना की शुरुआत करना है जिसकी पहली किष्ट भी लोगों के खाते में पहुँच चुकी है 21 साल की उम्र तक हर मही ने 3000 रुपे अनात बच्चों के खाते में डालना और उनकी शुक्षा के जिम्मेदारी उठाना श्री पुष्कर सिंग धामी की समवेदन श्रीलता को दर्शाता है अभी हाल ही में मुख्य मंद्री ने भूकम की पूर्वचेतावनी और क्षतिग्रस्त जगहों पर हांसे लोगों की लोकीशन को ट्रेस करने के लिए उत्तुराखंड भूकम एप को भी लॉंच किया है जिसकी वजह से लोगों को तत्काल मदद उपलब्द हो सकेगी मुख्य मंद्री श्री पुषकर थामी ऐसी कई योजनाओं पर काम कर रहे हैं जिसका सीधा फाइदा उत्तुराखंड की चनता को मिलेगा उनका कहना है कि वो उत्तुराखंड को देश में सबसे बेहतर राज्जी के रूप में देखना चाहते हैं जिसके लिए वो निरंतर प्रयासुरत है